नमस्कार, मैं कुलदीप चौधरी और आप देख रहे हैं राजस्थान चौक। इस वक्त हम मौजूद हैं मेडिकल कॉलेज के बाहर, जहां पर पिछले पाँच दिन से जो 108 और 104 एम्बुलेंस कर्मी हैं वो लगातार हड़ताल पर बैठे हैं। जो एम्बुलेंस है उनका चक्का जाम हो रखा है और आमजन को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। पाँच दिन होने को आए हैं, उनकी वार्ता चल रही है। कल रात से लगातार सरकार से इनको यहाँ प्रशासन से यहाँ से उनको उठाकर शिफ्ट करने की बात चल रही है और लेकिन यहाँ पर ये जो एम्बुलेंस कर्मी है वो लगातार बने हुए हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एम्बुलेंस खड़ी है पिछले पाँच दिन से यहाँ पर बहुत सारी एम्बुलेंस लाइन से खड़ी है। इनको आज स्टार्ट करने का प्रक्रिया चल रही है प्रशासन के द्वारा। इन्हें इन्हें चालू करने के लिए यहाँ पर इनके टायरों में हवा भरी जा रही है, इनको ठीक करा जा रहा है ताकि यहाँ से इनको जो हड़ताल पर एम्बुलेंस कर्मी बैठे हैं उनको यहाँ से शिफ्ट किया जा सके। और आप देख सकते हैं कि प्रशासन किस तरीके से तैनात है। यहाँ पर गाड़ियाँ भी है, पूरी सुबह से ही समझाइश चल रही है। कल रात भर से प्रशासन इनको समझा रहा है, यहाँ से शिफ्ट करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अभी तक यहाँ पर जो एम्बुलेंस कर्मी हैं वो डटे हुए हैं और वो यहाँ से हटने को तैयार नहीं है अपनी मांगों को लेकर। बता दें कि एक दिन पहले यहाँ इनकी एनएचएम के अंदर इनकी वार्ता भी हुई थी, लेकिन उस वार्ता वो वार्ता निष्फल रही और इनका कोई उसमें परिणाम नहीं निकल के आया। और यहाँ पर आपको दिखा दें कि यहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी है, इन गाड़ियों में जल्द कभी भी इनको शिफ्ट किया जा सकता है, इस डर है, क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से प्रशासन मुस्तैद हो रखा है उससे ये प्रतीत हो रहा है कि कभी भी इनको यहाँ से शिफ्ट किया जा सका जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर अभी एम्बुलेंस को ठीक किया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछले पाँच दिन से पूरे प्रदेश भर से आए जो 104 108 एम्बुलेंस कर्मी हैं वो लगातार हड़ताल पर बैठे हैं। यहाँ पर धूप की व्यवस्था है, धूप होने के बावजूद ये लगातार यहाँ पर बने हुए हैं। आप इनका जोश देख सकते हैं। इनकी आवाज है कि ठेका प्रथा को बंद करो, आप सुन सकते हैं। तो आप सुन रहे हैं किस तरीके से ये जो हड़ताल कर्मी हैं वो अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, ये ठेका प्रथा बंद करने को लेकर मांग उठा रहे हैं और सरकार के खिलाफ नारेबाजी के भी कर रहे हैं। चलो अब इन लोगों से बात करते हैं, क्या इनका कहना है, क्या है जी, क्या जी, क्या कहना चाहेंगे आपकी इस हड़ताल को लेकर लगातार?
सरकार अशोक गहलोत जी से हाथ जोड़ के हाथ जोड़ के यही चीज मांग रहे हैं कि इन गरीबों की झोली में कुछ ना कुछ डाल दो। ये इतने परेशान है, इतने परेशान है कि सब तरह से इनके बाल बच्चे सब, अगर आप नहीं कर सकते तो मना करो, हमारे बाल बच्चे भी यहीं आएंगे। और झोली माल के हाथ जोड़ के गहलोत सरकार से कहना चाहते हैं कि हमको हमारा एक ही मांग है और जो जायज मांग है, पंद्रह साल हो गए, जिंदगी बर्बाद हो गई, ओवर रेज हो गए, इस गाड़ी में राजस्थान सरकार लिख रहा है, इसके चक्कर में हमारी जिंदगी बर्बाद हो गई। हाथ जोड़ते कहते हैं अशोक गहलोत सरकार से, और कैसे भी जोरी मांगते हैं हम, पर हमको हाथ जोड़ के मर जाएंगे, मिट जाएंगे, पर जाएंगे नहीं, अपना हक लेके जाएंगे।
किस तरीके से इनका दुख समझ सकते हैं। जी अंकल जी, आप पाँच दिन से लगातार यहाँ बने हुए हैं, प्रशासन आपको उठाने का प्रयास कर रहा है।
हाँ सर, दो तीन दिन नहीं किया, लेकिन प्रशासन हमारे साथ में ही था। रात को पता नहीं कंपनी ने क्या उसको धोखा दे के यहाँ आए थे। रात को दो चार गाड़ी लेके कम से कम चालीस पचास आए थे। तो हमको बोले भाई हम यहाँ से जाओ, आपका रहने के लिए कहीं जगह और है, हम नहीं जाएंगे। तो हम सरकार से यही गुंजाइश करते हैं कि हमारे को संविदा में शामिल कर दो, ठीक है सर। दूसरी बात ये, हम कोरोना में इतना साथ दिया सरकार का, कंधा से कंधा मिला के रहे। जो बेटा बाप का हाथ नहीं लगाता, बाप बेटे को हाथ नहीं लगाता, लेकिन हमने कंधे पे रख के उसको इलाज करवाया। तो सरकार से यही हम मांग करते हैं कि हम सभी भाइयों का आपसे भला होगा, आप हमारे को संविदा में शामिल कर दो। आप हमारे, आपका गण जिंदगी भर नहीं भूलेंगे, आपको याद देंगे कि हम कोरोना काल में आपके साथ में था और आप भी कहते थे कोरोना में जो साथ दिया है उनको हम परमानेंट करेंगे। तो आप हमारा आपसे निवेदन है कि इन इतना भाइयों को आप संविदा में शामिल कर दो, तो आपके नहीं आपकी आने वाली पीढ़ी का भी भला हम करेंगे और भगवान करेंगे। तो आपसे निवेदन है कि हमारे को संविदा में शामिल कर दो, नहीं हमारी दूसरी कोई मांग है। आपसे ये निवेदन है कि हमारे को संविदा में शामिल कर दो।
जिस तरीके से यहाँ पे एम-, एम्बुलेंस के अंदर जो टायरों में हवा भरी जा रही है उनको ठीक किया जा रहा है, यहाँ से हटवाने का प्रयास किया जा रहा है।
देखो, कंपनी की ये चालबाजी से साजिश हो रही है इन कर्मचारियों के साथ, भोले वाले कर्मचारियों के साथ। आठ आठ हज़ार रुपये इनको वेतन मिलता, अल्प वेतन भोगी कर्मचारी है सारे। अब आठ हज़ार में आप बताओ सर कि कैसे घर चलेगा? आज महंगाई कहाँ चल गई है? और अशोक गहलोत जी के पास चालीस करोड़ के मोबाइल बांधने के लिए जनता को तो पैसे हैं, और इन भोले वाले कर्मचारियों को जिन्होंने कोरोना काल में जान की बाजी लगाकर, जब बेटा बाप का नहीं हो रहा था और माँ बेटे की नहीं हो रही थी, मात्र ये रोड पे दिखे थे ये पुलिसकर्मी और एम्बुलेंस कर्मी। और आज सरकार से हम कुछ मांगने आए तो सरकार के कान पे जूं नहीं रेंग रही है। आखिर राजस्थान सरकार का हमने ऐसा क्या बिगाड़ा है? राजस्थान सरकार सभी को कुछ ना कुछ दे रही है, तो आज हमने ऐसा क्या बिगाड़ दिया राजस्थान सरकार का जो हमको कुछ नहीं देना चाहती है? हम यहाँ पिछले चार दिन से धरने पर बैठे हुए हैं। इस छह दिन से, और ये धूप, रात की बारिश, ये कर्मचारी यहाँ रोड पे सोए, सोते हुए हैं। और राजस्थान सरकार के किसी नुमाइंदे ने यहाँ आके ये नहीं पूछा कि तुम्हारे के साथ क्या बीत रही है। किसी को खाना नहीं मिल रहा है, किसी को पानी नहीं मिल रहा है। आखिर सरकार हम, सरकार का हमने क्या बिगाड़ दिया ऐसा, मैं ये जानना चाहता हूँ राजस्थान सरकार से। तो मेरा यही कहना है कि हमारी कोई बड़ी मांग नहीं है, एकमात्र छोटी सी मांग है संविदा कर्मी की, और हमें इससे कम कोई मंजूर नहीं है। ये सारे कर्मचारी या तो संविदा कर्मी बन के जाएंगे या फिर सीधे घर जाएंगे इस्तीफा दे करके।
यहाँ आप धूप में बैठे हैं पाँच छः दिन से, क्या कहना है?
हम सभी 108 के कर्मचारी धूप में छः दिन से धरने पे बैठे हुए हैं और अशोक गहलोत जी से हम यही मांग करना चाहते हैं कि हमारे सारे 6000 कर्मचारियों को, 108 के कर्मचारियों को संविदा कमेटी में शामिल करें। और गहलोत जी सरकार ने वादा भी किया था कि आप, मैं देते देते थक जाऊंगा, आप लेते लेते थक जाओगे। और उन्होंने हमको कोरोना काल में सभी भाइयों ने जितनी सेवा की है वो उन्होंने इन सभी को कोरोना योद्धा के रूप से जाना भी है, इनको कोरोना योद्धा के नाम से वो भी किया था। और अब हम यहाँ छः दिन से बैठे, लेकिन अभी तक सरकार की तरफ से हमारे कोई बात सुनवाई करने, करने के लिए नहीं आया। और हम पंद्रह साल से, पंद्रह साल से अल्प वेतन भोगी आठ हज़ार में काम कर रहे हैं और हमारी अभी तक कोई जन सुनवाई नहीं हो रही है। और गहलोत सरकार से हम यही कहना चाहते हैं कि हाथ जोड़कर सभी भाई यही रिक्वेस्ट करते हैं कि हमको कमे-, संविदा कमेटी में शामिल किया जाए।
तो आप देख रहे हैं यहाँ किस तरीके से जो जो ठेका कर्मी, मतलब जिन जो एम्बुलेंस कर्मी है वो इस ठेका प्रथा को लेकर विरोध कर रहे हैं। जी अंकल जी, आप कहाँ से आए?
मैं श्री गंगानगर से जी।
गंगानगर से आए हैं। तो आप भी इस हड़ताल में लगातार बने हुए हैं, क्या कहना है?
मैं 2010 से इस सिस्टम में काम कर रहा हूँ जी, 108 में। और हमारी एक ही मांग है, कोई पाँच सात मांग नहीं है, हमारी एक ही सभी साथियों की मांग है कि हमें संविदा कमेटी में शामिल किया जाए।
तो यहाँ पर, यहाँ पर जो एम्बुलेंस कर्मी हैं उनका जोश आप देख सकते हैं किस तरीके से ये अपनी मांगे रख रहे हैं और यहाँ पर जो पुलिसकर्मी उनको हटाने का प्रयास कर रहे हैं, फिर भी ये यहाँ से पीछे हटने को तैयार नहीं है और ये लगातार डटे हुए हैं, अपनी मांगे रखे हुए हैं और यहाँ से पीछे हटने को तैयार नहीं है। यहाँ पर और भी इनसे बात करते हैं कि इनकी पीड़ा जानते हैं। जी, कहाँ से आए हैं भैया जी?
भरतपुर से आए हैं।
क्या कहना है इस हड़ताल को लेकर? प्रशासन आपको उठाने का प्रयास,
ये हमारी एक ही मांग है कि संविदा कैडर में शामिल करें अपन को और ठेका प्रथा को ख़त्म करें। हम हमारी मांगों पूरी नहीं होंगी तब तक नहीं उठेंगे।
आप कुछ कहना चाहेंगे? क्योंकि प्रशासन पूरी तैयारी में है, आपको यहाँ से हटाने वाला है।
देखो जी, हम यहाँ से नहीं हटेंगे, चाहे प्रशासन आए, चाहे गहलोत सरकार कितना भी जोर लगाए, या तो हमारी मांग पूरी होगी और या फिर हम यहीं मरेंगे, बगैर नहीं हटेंगे। हम हमारे परिवार दस दस हजार रुपये, दस हजार रुपये में हम अपने परिवारों को कैसे चलाएं? इतने अल्प वेतन में हम नौकरी नहीं कर सकते। या तो ये हमको संविदा कर्मियों में लेकर के परमानेंट करें और या फिर हम यहीं धरने पर मरेंगे।
तो इनका कहना है कि चाहे कुछ भी हो जाए, प्रशासन आए, सरकार आए, लेकिन ये यहाँ से हटने वाले नहीं हैं। ये बोल रहे हैं कि हम मर जाएंगे लेकिन अपनी मांग पूरे कराए बिन यहाँ से हटेंगे नहीं। हम यहाँ पर और भी है, इनसे बात करते हैं। आप सुन रहे हैं कि इनका कहना है अभी तो ली अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई। जी,
अभी तो ली अंगड़ाई है।
कहाँ से आए हैं आप?
ठेका प्रथा, ठेका प्रथा। हाँ जी, जिला झुंझुनू, राजस्थान।
कहाँ से आए हैं? क्या कहना है प्रशासन आपको यहाँ से उठाने का प्रयास?
प्रशासक, प्रशासक अपना प्रयास कर रहा है, हम अपने बैठे हुए हैं, हमें कुछ नहीं, हम जनता सरकार से यही मांग कर रहे हैं आगे हमें संविदा प्रणाली में लिया जाए और हमारी कोई मोटी मांग नहीं है। क्या हमारे आठ हजार रुपये में किसी का प-, घर परिवार चल सकता है? ये सोचने की बात है। आठ हजार रुपये दिन रात हम सेवा करते हैं, हमारा हादसा कब क्या हो जाए, दिन रात सेवा करते हैं, धूप नहीं देखते, दिन नहीं देखते, रात नहीं देखते, हम समाज सेवा के लगे हुए हैं। फिर आठ हजार रुपये में किसी का घर खर्चा चल सकता है तो बताइए। और ऊपर से, ऊपर से एक एमएलए एमपी को छब्बीस हजार रुपए पर महीने मोबाइल खर्चा मिलता है, हमें आठ हजार रुपए जो दिन रात सेवा करते हैं आठ हजार रुपए मिलता है। दिन रात सेवा करने वाले समाज सेवा के लगे हुए हैं आठ हजार रुपए, जो किसी का किसी का प्रकार का खाने का नहाने का कोई टाइम टेबल नहीं है। और जन-, सरकार पाँच दिन से हमारी किसी प्रकार की सुनवाई नहीं कर रही है, किसी प्रकार की कोई सुनवाई नहीं कर रही है। हम सिर्फ सरकार से यही निवेदन करते हैं, यही मांग करते हैं कि हमें संविदा प्रणाली में लिया जाए।
तो ठेका प्रथा को विरोध कर रहे हैं, अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर लगातार बने हुए हैं यहाँ पर। और भी भैया जी, भैया जी, छह दिन होने को आए हैं, आप ब- बने हुए हैं, आज प्रशासन आपको उठाने का प्रयास कर रहा है, पूरी तैयारी में है, क्या कहना है?
हम प्रशासन हमारी बात को जानता है, पुलिस प्रशासन रात और दिन हमारे साथ रहता है, पुलिस प्रशासन हमारी मजबूरी को जानता है। हम पुलिस प्रशासन के साथ में रात और दिन मिलकर के काम करते हैं, एक्सीडेंटों को थाते हैं, जननी सुरक्षा वालियों को लाते हैं, हम जनता की सेवा करते हैं। ये सरकार वोटों की खातिर जब औरतों के लिए छह छह हजार मोबाइल के बांट रही है, तो क्या ये इन एम्बुलेंस कर्मियों को संविदा कर्मियों में शामिल नहीं कर सकती? हम सरकार को चेतावनी देते हैं, हम ही उस जनता में हैं, हम ही उन मतदाताओं में हैं, हम भी अपने वोट का जवाब आपको देंगे।
तो आप सुन रहे हैं किस तरीके से इनका जोश आप साफ देख सकते हैं, बड़े आक्रोश में हैं और यहाँ पर जो प्रशासन वो पूरी तैयारी में है। कल रात से ही इनका कहना है कि अचानक से प्रशासन ने, अ, इनको यहाँ से उठाने का, क्या कहना है, प्रशासन आपको यहाँ से उठाने का प्रयास कर रहा है?
नहीं, हम यहाँ से नहीं उठेंगे। हमारी जब तक मांग पूरी नहीं होगी जब तक हम यहीं रुकेंगे। हमारी एक ही मांग है, ठेका प्रथा खत्म करो और संविदा कमेटी में शामिल करो। हम वो योद्धा हैं जो कोरोना काल में जब बाप का बेटा सगा नहीं होता था, माँ का बेटा सगा नहीं होता था, उस टाइम हमने कोरोना योद्धा के रूप में अपना परिचय दिया और हमारी सेवाएं दी। तो हमारा गहलोत सरकार से यही निवेदन है कि इस कंपनी को जो राजस्थान सरकार से मोटा पैसा कमा के और हैदराबाद ले जाती है, ठेका प्रथा बिल्कुल ख़त्म की जाए और संविदा कैडर में शामिल किया जाए। हमारा श्रीमान जी से यही निवेदन है।
एक ही मांग है कि संविदा कर्मी में शामिल किया जाए, ठेका प्रथा को बंद किया जाए। और इसी मांग को लेकर आज छः दिन होने को आए हैं। जो एम्बुलेंस कर्मी हैं पूरे प्रदेश भर से यहाँ पर इकट्ठे हो रखे हैं, हड़ताल कर रहे हैं। लेकिन कल रात से ही प्रशासन ने इन यहाँ पर यहाँ पर प्रशासन इनको यहाँ से शिफ्ट करने को लेकर दबाव बना रहा है और यही इनका कहना है कि हम मर जाएंगे लेकिन यहाँ से नहीं उठेंगे। आप इनके चेहरे पर इस तपती धूप में इनके पसीने से आप देख सकते हैं किस तरीके से ये लगातार अपनी मांगों को लिए यहाँ हड़ताल पर बैठे हैं, लेकिन अभी तक कोई भी इनकी मांग पे ना सरकार की तरफ से कोई नुमाइंदा आया है, ना ही इसका अभी तक कोई सॉल्यूशन निकला है। यहाँ पर और भी लोग इनसे बात करते हैं। जी, छः दिन होने को आए हैं, आप अभी तक भी लगातार बने हुए हैं और प्रशासन आज आपको यहाँ से उठाने का प्रयास कर रहा है।
देखो, गहलोत सरकार हमें पता है, गहलोत सरकार संवेदनशील सरकार है। प्रशासन आ जाए, कुछ भी हो जाए, हम यहाँ से उठेंगे नहीं। जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी, हमें संविदा कमेटी में शामिल नहीं किया जाएगा, तब तक हम यहाँ से हिलने वाले नहीं है। ये प्रशासन तो कल भी आया था, रात को भी आया था, लेकिन इससे संविदा, ये जो 108 एम्बुलेंस कर्मी है, 104 एम्बुलेंस कर्मी, वो डरने वाले नहीं है। हम लगातार यहाँ बैठे रहेंगे जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी।
तो आपने सुना कि जो ये एम्बुलेंस कर्मी है, इनका साफ कहना है कि चाहे कुछ भी हो जाए, प्रशासन कितना भी जोर लगा ले, ये अपनी मांगों को पूरा कराए बिना यहाँ से हटने वाले नहीं हैं, प्रशासन चाहे कितना भी दम लगा ले, क्योंकि पाँच छः दिन होने को आए हैं और यहाँ धूप देख रहे हैं न रात, ये लगातार यहीं बने हुए हैं और अपनी मांगे रख रहे हैं। आप देख रहे हैं राजस्थान चौक, कैमरामैन रवि के साथ मैं कुलदीप चौधरी।